ये नई सुबह तुम्हारे लिए एक नई शुरुआत होने वाली है। तुम्हें कुछ नया सीखने को मिलेगा और तुम उस पे काम करना शुरू करो। मेरे कुछ बच्चे बहुत चिंतित हैं कि बाबा इस परीक्षा में मेरा क्या होगा। तुम परिणाम की चिंता क्यों करते हो? क्या तुम्हें खुद पर भरोसा नहीं? सुनो, तुम्हें जो चाहिए इस परीक्षा से तुम्हें वही मिलेगा। बहुत मेहनत किया है तुमने और अब तुम सफल रहोगे, ये मेरा आशीर्वाद है। मैं जानता हूँ कि तुम बहुत परेशान हो कि दूसरी चाबी कहाँ खो गई है ना। तुमने तो वो जगह ठीक से देखा ही नहीं। फिर से एक बार देखो जाओ, चाबी वही है। अब जो मैं कह रहा हूँ ध्यान से सुनो और समझो। अपने कर्मों को निष्दिन अच्छा रखो। तुम जैसा कर्म करोगे वो लौट कर तुम्हारे पास ही आएगा। बुरा करोगे तो बुरा फल ही मिलेगा। कर्मों के फल से कोई नहीं बच सकता है। मैं तुम्हें सिर्फ समझा सकता हूँ, मेरी बात मानना ना मानना ये तुम पर है। जब तुम अपने कर्मों को साफ और अच्छा रखोगे तो देखना तुम्हारे साथ भी अच्छा ही होगा। मेरे कुछ बच्चे हैं जिनके मन में कई सवाल हैं और उन सवालों का जवाब मुझसे पाना चाहते हैं, पर वो इतने नादान हैं कि वो सब सवाल वो मुझसे नहीं पूछते हैं, पूछते हैं मेरे दूसरे बच्चों से, और उनसे जो उत्तर मिलता है उसी को मेरा जवाब समझते हैं। अगर तुम्हारे दिल में सवाल है, शंका है, तो तुम मुझसे पूछो, मुझसे जवाब मांगो, मैं तुम्हें जवाब दूंगा। तुम्हें बस मेरे संकेतों को समझना होगा और इसलिए अपने मन को पहले शांत रखना सीखो और साथ ही साथ तुम्हारे मन में चल रहे विचारों को नियंत्रण करना सीखो। फिर देखोगे मैं तुम्हें जवाब दे रहा हूँ और तुम्हें जवाब मिल भी रहा है। खुश रहो।